Hello friends, welcome to my channel Priyanka ki high thinking में आप सभी का मोस्ट वेलकम. आई होप आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे और हमेशा ठीक रहेंगे। तो फ्रेंड्स, आज मैं फिर से आप सभी के लिए एक रेसिपी लेकर आई हूँ। आई होप आप लोग को पसंद आएगी। तो बच्चों का मन किया आज अचानक से Masala Dosa खाने का, तो मैंने सोचा चलो इंस्टेंट रवा Masala Dosa बनाते हैं। तो आज झटपट बनाकर तैयार करेंगे ये Masala Dosa. तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले सांभर बनाएंगे। तो यहाँ मैंने गैस के ऊपर एक प्रेशर कुकर रखा है, इसमें मैं 1 कप अरहर की दाल डालूंगी जिसे मैंने अच्छे से धो लिया है। अब इसमें 2 स्लाइस में कट किए हुए प्याज डालेंगे। अब इसमें मिक्स वेजिटेबल्स ऐड करेंगे। तो वेजिटेबल्स में मैंने लिया था थोड़े से कद्दू, थोड़ी सी बीन्स, एक शिमला मिर्च, 2-3 बैंगन, इन सबको मैंने अच्छे से चॉप्ड कर लिया था। आपके पास जो भी वेजिटेबल्स हो वो ऐड कर सकते हो आप। अब इसमें मसाले ऐड करेंगे। 2 टीस्पून टर्मरिक पाउडर ऐड करेंगे। 2 टीस्पून रेड चिली पाउडर ऐड करेंगे। टेस्ट के अकॉर्डिंग सॉल्ट ऐड करेंगे। अब इसमें 1 टेबल स्पून सांभर मसाला ऐड करेंगे। अब इसमें 3 कप पानी ऐड करेंगे। तो सांभर आपको गाढ़ा खाना पसंद है या पतला, उसके हिसाब से आप पानी ऐड कर सकते हो। तो सब्जी को थोड़ा मिक्स करेंगे, उसके बाद कुकर की लिड लगाकर 3 से 4 सीटी आने तक हाई फ्लेम पे इसे पकाएंगे। तब तक हम नारियल की चटनी बना लेते हैं। तो यहाँ मैंने मिक्सर जार लिया है, इसमें थोड़े से फ्रेश नारियल के टुकड़े डालूंगी। अब इसमें 2 हरी मिर्च ऐड करेंगे। 4 से 5 करी पत्ता ऐड करेंगे इसमें। अब इसमें 1 टीस्पून सॉल्ट ऐड करेंगे। अब इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। अब मिक्सर जार को बंद करेंगे और ग्राइंड करके फाइन पेस्ट बना लेंगे। तो नारियल की चटनी हमारी बन गई है। अब इसमें तड़का लगाएंगे। चटनी को एक बाउल में निकाल लेंगे। तो गैस के ऊपर एक तड़का पैन रखेंगे, इसमें 1 टेबल स्पून सरसों का तेल डालेंगे। तेल गर्म हो जाए तो इसमें 1 टीस्पून राई ऐड करेंगे। जब राई थोड़ी चटकने लगे तो इसमें 3-4 करी पत्ता ऐड करेंगे। हाफ टी स्पून हींग ऐड करेंगे। अब इसमें half teaspoon red chilli powder add करेंगे। तो तड़का भी हमारा बन गया। अब चटनी के ऊपर इसे डालेंगे। तड़का डालने के बाद चटनी को थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे। अब डोसे के लिए बैटर तैयार करेंगे। अब ग्लास बोल में 1 कप सूजी डालेंगे। अब इसमें हाफ कप गेहूं का आटा डालेंगे। 1 टीस्पून सॉल्ट ऐड करेंगे। अब इसमें 1 कप दही डालेंगे।
अब इन सबको स्पैचुला से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर पतला बैटर तैयार करेंगे। बैटर को हमने अच्छे से फेंट लिया है। अब इसे 10 से 15 मिनट के लिए रेस्ट के लिए रखेंगे, जिससे हमारी सूजी अच्छे से फूल जाए। डोसे के लिए फिलिंग तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ मैंने पैन में टू टेबल स्पून सरसों का तेल डालकर गर्म होने के लिए रख दिया है। जब तेल थोड़ा गर्म हो जाए तो इसमें वन टेबल स्पून राई डालेंगे। राई को स्पैचुला से चलाएँगे। जब राई चटकने लगे तो इसमें वन टीस्पून उड़द दाल डालेंगे, वन टीस्पून चना दाल डालेंगे। अब इनको थोड़ा सा भून लेंगे। भूनने के बाद हाफ़ टी स्पून हींग ऐड करेंगे और तीन से चार चॉप्ड की हुई हरी मिर्च ऐड करेंगे। हरी मिर्च को थोड़ा भूनेंगे, उसके बाद दो चॉप्ड किए हुए प्याज ऐड करेंगे। अब प्याज को पिंक कलर होने तक भून लेंगे। अब इसमें तीन चार करी पत्ता ऐड करेंगे। तो प्याज को फिर से तीन चार सेकंड के लिए भून लेंगे। तो प्याज हमारी पिंक कलर की हो गई है। अब इसमें ड्राई मसाले ऐड करेंगे। तो one teaspoon coriander powder add करेंगे। One teaspoon turmeric powder add करेंगे। One teaspoon red chilli powder add करेंगे। अब मसालों को अच्छे से भून लेंगे। अब इसमें सॉल्ट ऐड करेंगे। अब इसमें बॉयल आलू हाथों से तोड़े हुए ऐड करेंगे। अब आलूओं को अच्छे से भून लेंगे। जब आलू थोड़ा सा भुन जाए तो इसमें फोर टेबल स्पून पानी डालकर फिर से अच्छे से भूनेंगे। अब आलूओं को एक दो मिनट के लिए फिर से भूनेंगे। तो हमारे डोसे की फिलिंग भी तैयार हो गई। अब हम सांभर चेक कर लेते हैं। तो सांभर भी अच्छे से पक गया है, सब्जियाँ सारी इसमें गल गई हैं। अब इसको करछी से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें फोर टेबल स्पून इमली का पल्प डालेंगे। इमली का पल्प डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। उसके बाद एक मिनट के लिए फिर से कुक करेंगे। एक मिनट हो गया है, आप गैस की फ्लेम ऑफ कर देंगे। अब सांभर में तड़का लगाएँगे। तो यहाँ मैंने गैस के ऊपर एक तड़का पैन रखा है, इसमें वन टेबल स्पून सरसों का तेल डालेंगे। जब तेल थोड़ा गर्म हो जाए तो इसमें वन टेबल स्पून राई ऐड करेंगे। जब राई थोड़ी चटकने लगे तो इसमें हाफ टी स्पून हींग ऐड करेंगे और तीन से चार सूखी लाल मिर्च ऐड करेंगे और पाँच से छः करी पत्ता ऐड करेंगे। बस इसे एक दो सेकंड के लिए भुनेंगे, उसके बाद सांभर में ऐड करेंगे।
तो अब तड़के को सांभर में ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब डोसे के बैटर को चेक करेंगे। तो बैटर हमारा थोड़ा सा थिक लग रहा था तो इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड करेंगे। तो पानी डालकर बैटर में फिर से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब Dosa बनाने के लिए गैस के ऊपर Dosa तवा रखेंगे। गैस की फ्लेम हाई रखेंगे और इसके ऊपर थोड़ा सा पानी डालेंगे, उसके बाद इसे नैपकिन से साफ़ करेंगे। जब तवे पे बैटर डालेंगे तो गैस की फ्लेम लो कर देंगे। तो एक लैडल भर के तवे पे बैटर को डालेंगे और एक ही डायरेक्शन में इसे घुमाएँगे। जब बैटर थोड़ा सा ऊपर से पक जाए तो इसके ऊपर घी या तेल लगाएँगे। अब इसके ऊपर आलू वाली फिलिंग रखेंगे, उसके बाद डोसे को फोल्ड करेंगे। तो एक Dosa बनके हमारा रेडी हो गया। तो अब इसी तरह हम अपना दूसरा Dosa बनाएँगे। तो फ्रेंड्स, मेरे Instant Masala Dosa की recipe कैसी लगी आपको? अगर अच्छी लगी हो तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना और मेरे वीडियो को लाइक, शेयर एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और जो साइड में बेल आइकन है उसे प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। देन आई होप मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स, मिलते हैं फिर एक नई recipe के साथ।